Guys, cooking with Bhabhi channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मसाला pasta. मसाला pasta बनाने के लिए हमने यहाँ पर कुछ pasta लिया है और यहाँ पर हमने मसाला pasta बनाने के लिए यहाँ पर प्याज लिए हैं, हरी मिर्च ली है और यहाँ पर टमाटर लिए हैं और इनको चॉपिंग करके रख लिया है। सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, पास्ते को हमें बॉईल करना है। तो हमने यहाँ पर एक बाउल में पानी लिया है। pasta जल्दी उबल जाए इसलिए हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो चम्मच नमक। नमक डालने से क्या होता है, pasta जल्दी उबल जाता है और अच्छे से पक जाता है। पानी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे pasta. यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, पानी को उबालने के बाद ही आपको pasta ऐड करना है। तो चलिए अब हम इसमें ऐड कर देते हैं pasta और इसको हम चला देते हैं ताकि आपस में चिपके ना। तो यस, आप देख सकते हैं कि पानी गर्म हो गया है, हमने pasta डाल दिया है और ये उबलना भी शुरू हो चुका है। ऑलमोस्ट हमारा जो pasta है उबल गया है। हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो यस, आप देख सकते हैं कि pasta हमारा कितना एकदम खिलवा खिलवा हो गया है। इससे क्या होता है चलाने से लगातार कि आपका जो pasta है आपस में नहीं चिपकता है। तो आप देख सकते हैं अच्छे से पक चुका है। pasta मसाला रेडी करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल लिया है। इस तेल को हम गर्म होने के बाद इसमें ऐड करेंगे जीरा। हमने जीरा डाल दिया है, हम इसको भुनने देते हैं। जीरा हमारा भुन चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ प्याज। यहाँ पर आपको जो गैस की फ्लेम है लो ही रखनी है ताकि हमारा जो मसाला है जल ना जाए। तो मैंने यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी प्याज ऐड कर दिया है। अब मैं इसको चला देती हूँ। तो आपको इसको लो फ्लेम पे लगातार चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं प्याज हमारा भुनना एकदम शुरू हो चुका है। तो यस, हमारा प्याज भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ टमाटर और कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार इसमें ऐड कर सकते हैं कि आपको तीखा खाना ज़्यादा पसंद है या नॉर्मल। तो मैं इसको लगातार यहाँ पर चला लेती हूँ। तो यस, हमारा जो मसाला है भुनना हो गया है शुरू। आप देख सकते हैं कि हमारा जो मसाला मसाला है भुन चुका है। तो मसाला भुनने के बाद हम इसमें ऐड करते हैं पाउडर मसाला। तो यहाँ पर हमने Turmeric लिया है, मतलब हल्दी ली है, कुछ लाल मिर्च ली है और Garam masala ऐड किया है हमने इसमें। तो इसको ऐड करने के बाद हमने इसमें यहाँ पे इसको चला दिया है।
यस, आप देख सकते हैं कि जो हमारा मसाला है कितने ही अच्छे से भुन चुका है। तो मसाला भुनने के बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं जो हमने ये pasta उबाला हुआ था। तो जितना भी हमारा pasta है हम इसमें डाल देंगे और इसको बहुत ही अच्छे से हमें मिक्स करना है। आपको यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है कि आपको जो मसाला है इसमें पूरी तरीके से फिल करना है ताकि ये मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं हमारा जो मसाला है पास्ते में कितने अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है।
वैसे हमारा जो pasta है बन चुका है, बट मैं फिर भी इसको अच्छे से मिला लेती हूँ ताकि ये कहीं से बिना मिला ना रह जाए। तो ये finally my pasta is ready. Hope guys आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो आप ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। तब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।